चर्चित हत्याकांड के हत्यारा शेरा को हुआ उम्र कैद की सजा। दबंग शेरा संदीप की कर दी थी हत्या, अब उम्र कैद की सजा के बाद सिवान में मचा हड़कंप। बिहार के सिवान से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, जहां सिवान में कुछ वर्ष पहले छोटे से विवाद में एक युवक की हत्या कर दी गई थी। हत्या के कई वर्षों बाद court ने अपना सजा सुनाया है। पूरी खबर आपको बताते चले कि मामूली विवाद में पड़ोसी की धारदार हथियार से हत्या करने के मामले में नामजद आरोपी को अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश अष्टम शशिभूषण कुमार की अदालत ने उम्र कैद की सजा सुना दी है। अदालत ने शनिवार को अभियोजन एवं बचाव पक्ष की उपस्थिति में सजा की बिंदु पर सुनवाई करते हुए भादवी की धारा 302 के अंतर्गत अभियुक्त को उम्र कैद एवं 10,000 रुपए की आर्थिक जुर्माना की सजा दी है। जुर्माने की राशि जमा नहीं करने पर अभियुक्त को 6 माह अतिरिक्त सक्षम कारावास की सजा भुगतनी पड़ेगी। अदालत ने इसके अतिरिक्त भादवी की धारा 307 में 7 साल एवं 324 के अंतर्गत 2 साल कारावास की भी सजा दी है। सभी सजाएं एक साथ चलेगी। बताया जाता है कि सिवान जिले के बड़हरिया थाना अंतर्गत पकवालिया गांव निवासी मदन शर्मा और परमानंद मांझी पड़ोसी के बीच 16 अक्टूबर 2014 को किसी बात को लेकर विवाद हो गया था। इसी बीच रामानंद मांझी एवं उनके पुत्र शेरा मांझी ने मदन शर्मा के पुत्र संदीप शर्मा को धारदार हथियार से मारकर गंभीर रूप से जख्मी कर दिया, जिससे अस्पताल ले जाने के क्रम में निधन हो गया। मदन शर्मा के बयान पर पिता पुत्र रामानंद मांझी एवं पुत्र शेरा मांझी के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी। इस मामले में 6 वर्ष पूर्व रामानंद मांझी की सजा हो चुकी है तथा वर्तमान न्यायालय द्वारा अभियुक्त शेरा मांझी को दोषी पाते हुए उपरोक्त सजा दी है। court के बड़ी कार्रवाई के बाद पूरे जिले में चर्चा का विषय बना हुआ है। बता दें कि कई दिनों से court में केस चल रहा था और उसकी सुनवाई हुई, जिसमें शेरा को उम्र कैद की सजा हो गई। तो आपको फिर से बता दें कि बड़ी खबर सिवान से आ रही है, जहां कुछ वर्ष पहले एक हत्या हुई थी। हत्या के बाद court ने आरोपी को उम्र कैद की सजा सुना दी है।